मटर तो हर किसी को बहुत पसंद आता है और हर सब्ज़ी में यह मटर डाला जाता है। लेकिन आज हम मटर को एक अलग तरीके से तैयार करेंगे। मटर के साथ kaju की यह रेसिपी फ्रेंड्स आपको बहुत पसंद आएगी। नमस्कार, Rituskitchenkorner में आपका स्वागत है और आज हम बना रहे हैं मटर kaju मसाला। तो चलिए फ्रेंड्स बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ हम एक कढ़ाई लेते हैं और उसमें बटर ऐड कर देते हैं। साथ में तेज़पत्ता ऐड कर देंगे। दो इलायची यहाँ मैंने डाली है खुशबू के लिए, इनसे स्वाद बढ़ जाता है। साथ में यहाँ मैं लौंग ऐड कर देती हूँ। अब हम यहाँ पर कटे हुए प्याज ऐड कर देंगे। यहाँ मैंने दो प्याज ली हैं और जिन्हें मोटा मोटा ही काटा है। बारीक काटने की हमें ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम इन्हें बाद में ग्राइंड करेंगे। साथ में लहसुन की चार कलियाँ मैंने यहाँ ली हैं, ये ऑप्शनल है, आप नहीं भी डाल सकते हैं। अब इन्हें चम्मच की सहायता से हल्का सा चला लेते हैं, हमें ज़्यादा भूनना नहीं है। इसके बाद में मैं यहाँ पर kaju ऐड कर देती हूँ, इससे ग्रेवी गाढ़ी हो जाती है। साथ में मैं यहाँ पर टमाटर भी लेती हूँ, दो टमाटर लिए हैं जिन्हें भी मैंने मोटा मोटा काट लिया है। और अब हम इन्हें गलने तक पकाएंगे। इसी दौरान मैं यहाँ एक हरी मिर्च भी ऐड कर देती हूँ। हरी मिर्च के साथ साथ यहाँ एक इंच का अदरक का टुकड़ा भी हमने ले लिया है और इसे एक बार फिर से हम चला लेते हैं। इस दौरान गैस की फ्लेम को आप कम ही रखें, हाई फ्लेम पर इसे तैयार ना करें, नहीं सब्जी का टेस्ट बिगड़ जाता है। साथ में आधा कप पानी ऐड कर दूंगी और इन्हें अब हम पाँच से सात मिनट के लिए ढक के रख देंगे, जब तक हमारे ये प्याज और टमाटर गल नहीं जाते। देखिए फ्रेंड्स, पाँच से सात मिनट हो चुके हैं, ये सब भी गल चुके हैं। अब हम इन्हें ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और ठंडा होने के बाद ही इसे मिक्सी में ग्राइंड करेंगे। अब हम यहाँ पर एक अलग कढ़ाई लेते हैं, इसमें मैं यहाँ ऑयल ऐड कर देती हूँ। रिफाइंड ऑयल का ही आप यूज़ करें इसमें। साथ में कुछ kaju हैं, इन्हें हमें शैलो फ्राई करना है, ज़्यादा हमें इन्हें नहीं भूनना है।
इन्हें हमें हल्का ही भूनना है और भूनने के बाद में एक प्लेट में निकाल कर अलग से रख लेना है। अब इसी तेल में हम मसाले तैयार करेंगे। तो यहाँ हम पहले हल्दी ले लेते हैं, साथ में लाल मिर्च का पाउडर लिया है, आप इसकी मात्रा और भी कम कर सकते हैं। नमक लिया है, नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। धनिया पाउडर ऐड कर लिया है, साथ में मैं यहाँ पर जीरा पाउडर ऐड कर दूँगी। इन सभी मसालों को हमें अच्छे से मिक्स करना है। साथ में कश्मीरी लाल मिर्च, ये ऑप्शनल है। इसके बाद में हम काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। इसकी मात्रा भी हमें कम ही रखनी है। अब हम इन्हें चम्मच की सहायता से अच्छे से मिला लेंगे। इस दौरान गैस की फ्लेम को आप कम ही रखें, नहीं तो ये मसाले जल जाएंगे। थोड़ी देर बाद में हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। मसाले भुन गए हैं। अब मैं यहाँ पर पानी ऐड कर देती हूँ। पानी की मात्रा आप ज़्यादा ना रखें, हमें बस थोड़ा सा ही पानी चाहिएगा। इस तरह से मसाले फूल गए हैं और ये अच्छे सिक गए हैं। इसके बाद में जो हमने ग्राइंड किया था पेस्ट, वह हम इसमें ऐड कर देते हैं और अच्छे से मसाले को मिक्स कर देते हैं। हमें एक स्मूथ ग्रेवी तैयार करनी है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। हमें इसे अच्छे से मिला लेना है और ये कुछ इस तरह से दिखाई देगी। अब हम यहाँ पर मटर ऐड कर देंगे। एक कप मटर मैंने यहाँ लिए हैं। ताज़ा मटर ही हमें यहाँ यूज़ करने हैं। फ्रोज़न मटर का आप यूज़ ना करें, नहीं तो इसका स्वाद वैसा नहीं आता है। अब हमने ढककर पकने के लिए छोड़ देंगे। जब मटर हमारे पक जाएंगे उसके बाद में कुछ इस तरह से दिखाई देगा। एक बार फिर से हम चम्मच से इसे चला लेते हैं, कहीं हमारा मसाला या ग्रेवी नीचे तले में लगी तो नहीं है।
इसके बाद में मैं यहाँ और चीज़ें ऐड कर देती हूँ। मैं यहाँ पर टेस्ट के लिए कसूरी मेथी ऐड करती हूँ, इससे इसका स्वाद और बढ़ जाता है। साथ में हम यहाँ पर शुगर ऐड करेंगे। शुगर ऑप्शनल है, वैसे शुगर जो टेस्ट है उसको बैलेंस कर देती है, इसलिए मैंने यहाँ डाली है। अब भुने हुए जो kaju थे उन्हें भी हम यहाँ ऐड कर देते हैं। साथ में स्वाद के लिए कुछ बटर और ऐड कर देंगे और इसे चम्मच की सहायता से अच्छे से चला लेंगे और ढक कर पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। इतने में हमारा जो तेल और बटर है वो ऊपर आ जाएगा। इस तरह से ये सब्ज़ी एकदम रेडी है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, यह सब्ज़ी इतनी टेस्टी लगती है कि आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और फटाफट तैयार हो जाती है। आप मेरे चैनल पे अगर नए आए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ताकि आपको इस तरह के और भी वीडियो रोज़ाना देखने को मिलेंगे। साथ ही बेल आइकन को आप ज़रूर प्रेस कर लें। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।